ये वीडियो जो आपने अभी अभी देखा ये बांग्लादेश का है। बांग्लादेश की सड़कों पर किस तरह की स्थिति है ये पिछले दिनों से लगातार चर्चाओं में बना हुआ है। वहां पर अभी भी आंदोलन जो है शांत होता पूरी तरह नजर नहीं आ रहा है। हालांकि ये कहा जा रहा है कि अब पहले जैसी स्थिति नहीं है, लेकिन प्रदर्शनकारी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी मांगों के साथ टिके हुए हैं। बार बार इस्तीफों की झड़ी बांग्लादेश में देखने को मिल रही है। पहले Sheikh Hasina ने इस्तीफा दिया, उसके बाद उनके समर्थकों ने दिया, फिर जजों ने इस्तीफा दिया, फिर ए फिर सीजेबी को भी, यानी कि जो चीफ जस्टिस हैं बांग्लादेश के, उनको भी इस्तीफा देना पड़ा। लेकिन उसके बाद भी जो आंदोलनकारी हैं, जो नाराज छात्र हैं, उनका गुस्सा शांत होता नजर नहीं आ रहा है। लेकिन इसी बीच जब ये आंदोलन दूसरी दिशा में बढ़ने लगा, जब एक तस्वीर आपने देखी होगी, एक वीडियो आपने जरूर देखा होगा, हम आपको यहाँ नहीं दिखा सकते हैं, मुजीबुर रहमान जिन्हें बंगबंधु भी कहा जाता है, जब उनकी प्रतिमा को तोड़ा गया, उसका भी एक वीडियो बहुत तेजी से वायरल हुआ था। उस वीडियो को लेकर जो है तमाम तरह की दुनिया भर से प्रतिक्रियाएं आई थी, क्योंकि उस वीडियो को तोड़े जाने की यहाँ पर कोई बात नहीं थी। इस मूर्ति के टूट जाने से, इस जो है जो प्रतिमा थी उनकी, उसको टूट जाने से जो है आंदोलन दूसरी ही दिशा में जाता नजर आ रहा था। उस प्रतिमा के टूटने से ये संकेत जा रहा था कि कहीं ना कहीं बांग्लादेश में एक दूसरे गुट के लोग ज्यादा हावी हो गए हैं, जो बिल्कुल पूरी तरह से नामो निशान मिटाना चाहते हैं उनका, जिन्होंने बांग्लादेश को बनाया, जिसने बांग्लादेश को खड़ा किया, जो बांग्लादेश के जनक माने जाते हैं, इतिहास के पन्नों से उनको मिटाना चाहते हैं, उनका नामो निशान मिटाना चाहते हैं। लेकिन अब एक ऐसी खबर निकल कर आ रही है जिसने ये जो है जिससे ये पता चलता है कि जिन छात्रों ने ये आंदोलन किया, जिन छात्रों ने Sheikh Hasina का इस्तीफा लिया, जिन छात्रों की नाराजगी के चलते Sheikh Hasina की सरकार गिर गई, उन्हें रातों रात बांग्लादेश छोड़कर दूसरे देशों में शरण मांगनी पड़ी, अपनी मदद की गुहार लगानी पड़ी, अपील करनी पड़ी कि उन्हें वहां शरण दी जाए। इस स्थिति में Sheikh Hasina को पहुंचाने वाले छात्र अब परेशान हैं, चिंतित हैं, दुखी हैं, क्योंकि वो इस बात से परेशान हैं कि उनके आंदोलन का मकसद ये नहीं था। उनका आंदोलन, उनका जो प्रदर्शन था वो मुजीबुर रहमान के खिलाफ नहीं था, उनका आंदोलन था Sheikh Hasina के खिलाफ, उनका आंदोलन था Sheikh Hasina की नीतियों के खिलाफ, Sheikh Hasina के काम करने के तरीके के खिलाफ। वो उससे नाराज थे। उनको मुजीबुर रहमान से कोई तकलीफ नहीं थी, लेकिन उनके आंदोलन की आड़ में कुछ और जो आंदोलनकारी तत्व हैं, जो देश को तोड़ने की कोशिश करना चाहते हैं, जो देश में विघटन पैदा करना चाहते हैं, ऐसा एक गुट एक्टिव हो गया और उस गुट ने छात्रों के आंदोलन की, छात्रों का जो प्रदर्शन था, जो छात्रों की नाराजगी थी सरकार के खिलाफ, उसका फायदा उठाया। उसकी आड़ में उन्होंने अपनी, अपना फायदा उठाया, उन्होंने अपनी नाराजगी को दिखाने की कोशिश की और इस आंदोलन को पूरी तरह से एक अलग ही दिशा में मोड़ दिया। इस आंदोलन की एक अलग ही तस्वीर जो है पेश कर दी। और ये अब नाराज जो छात्र थे, अब उनकी जो नाराजगी थी वो Sheikh Hasina से तो बरकरार है, वो अभी भी Sheikh Hasina से उसी कदर नाराज हैं, वो अभी भी नहीं चाहते कि Sheikh Hasina वापस आएं और गद्दी पर दोबारा बैठें और सरकार चलाएं। वो Sheikh Hasina को नहीं पसंद करते, लेकिन उनकी जो नाराजगी थी वो अब एक चिंता का रूप भी लेती नजर आ रही है। वो इस बात से चिंतित हैं कि देश एक छोटा जो हमने एक आंदोलन किया था, हमारे आंदोलन की आड़ में देश किस दिशा में बढ़ गया, अब देश का क्या होगा, अब देश में जो दूसरी सरकार आएगी वो क्या मुजीबुर रहमान को वो सम्मान देगी जो उनका होना चाहिए, या जो सम्मान उनका था उसे वापस दिला पाएगी। इस तरह की तमाम चिंताएं जो हैं अब उन्हीं प्रदर्शनकारी छात्रों के मन में उठने लगी हैं। ये सवाल अब उनके जहन में उठने लगे हैं कि उनके आंदोलन का फायदा किस तरह से एक जो आ, कह सकते हैं कि आतंकवादी गुट भी उन्हें कहा जा सकता है, एक आतंकवादी गुट ने किस तरह से अपने फायदे के लिए उनके कंधे पर बंदूक चला दी रखकर और अपने फायदे के लिए मुजीबुर रहमान का इस तरह से मतलब मूर्ति का जो विजुअल्स आए थे वो हम आपको नहीं दिखा सकते, जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी कहा, उस तरह की स्थिति कैसे पैदा हो गई देश में, उनके आंदोलन का इस्तेमाल, उनके आंदोलन का फायदा किस तरह से इस आतंकवादी गुट ने अपने फायदे के लिए कर दिया और पूरी दुनिया में ये मैसेज पहुंच गया कि बांग्लादेश में, बांग्लादेश अब कट्टरपंथ पंथ की तरफ बढ़ चुका है, बांग्लादेश के लोग अब बांग्लादेश जो आजाद बांग्लादेश था उससे नाराज हो गए हैं, उन लोगों से नाराज हो गए हैं जिसने बांग्लादेश को बसाया। जबकि जो छात्र हैं उनका कहना है कि हमारा जो प्रदर्शन था, हमारा जो आंदोलन था, उसका इससे तो कोई लेना देना था ही नहीं। तो अब जो है वहां पर जो लोग हैं, अब उन लोगों की तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। तो इसको लेकर हम पहले बांग्लादेश के बारे में भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। हम देखते हैं कि जो इतिहास है उसको भी समझेंगे और मुजीबुर रहमान की प्रतिमा टूटने के बाद जो लोग नाराज बताए जा रहे हैं, जो अब चिंतित हो गए हैं, जो नाराजगी अब चिंता में बदल चुकी है, उसके बारे में भी हम यहाँ चर्चा करेंगे। तो इस तमाम चीजों पर हम यहाँ चर्चा करेंगे, बने रहिए मेरे साथ और मैं हूं अंशिता आपके साथ। 5 अगस्त को Sheikh Hasina ने छात्रों के प्रदर्शन के आगे घुटने टेक दिए, उन्होंने पीएम पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद सेना से सत्ता, सेना ने जो है वहां सत्ता संभाल ली। जैसे कि चीजें वहां पर निकल कर आ रही हैं कि अचानक से सेना ने उनको कहा कि आपके पास सिर्फ 45 मिनट हैं, आप जो है देश को छोड़ दीजिए, नहीं तो आपके साथ क्या होगा उसकी जिम्मेदारी हम नहीं ले सकते हैं। उस आनन फानन की स्थिति में हसीना को बांग्लादेश छोड़कर निकलना पड़ा और फिर उन्होंने कई जगहों पर, ब्रिटेन, पहले बात आ रही थी ब्रिटेन जा सकती हैं, अमेरिका जा सकती हैं, लेकिन आखिरकार वो भारत में उनको शरण दी गई। भारत उसका भी जब वो भारत की तरफ आ रही थी, उनका प्लेन जो है ट्रैक किया गया था, उसके भी तमाम तरह के वीडियोस हमने देखे थे जब वो अब, अब वो भारत में है इस समय। और इसके बाद प्रदर्शनकारी छात्र प्रधानमंत्री आवास में घुस गए और जमकर तोड़फोड़ की, उसके भी वीडियोस आए थे। कोई किचन में था, बेड पर लेटे हुए नजर आ रहे थे, किचन से खाना जो बना हुआ था उस समय जो बना होगा Sheikh Hasina के निकलने से पहले उसे खाते हुए नजर आए। किसी ने बकरा चुरा लिया, किसी ने रैबिट वहां पर था, खरगोश, उसको हाथ में, तमाम तरह की चीजें, कपड़े तक चुराए, साड़ियां चुराई, बहुत सारी चीजें वहां पर देखी गई, मतलब लूटपाट मचा दी, हालात अस्त व्यस्त कर दिए प्रधानमंत्री आवास के। उसके तमाम वीडियो देखने को मिली थी। प्रधानमंत्री कार्यालय से लोगों को सामान उठाकर ले जाते हुए देखा गया। प्रदर्शनकारी पीएम आवास में सोफों पर बैठे और सेल्फी लेते हुए भी नजर आए। इस तरह की तमाम वीडियो निकल कर आई थी और ये वैसी ही स्थिति थी जैसे श्रीलंका में देखने को मिली थी जब वहां पर सरकार गिरी थी। ये वैसी ही स्थिति थी जैसे कि तालिबान ने जब वहां पर अफगानिस्तान में जो स्थिति बनी, तालिबान ने जब वहां सत्ता संभाली तब भी यही स्थिति वहां देखने को मिली थी और वैसी ही स्थिति बांग्लादेश से भी वैसी ही तस्वीरें निकल कर आई। इसी दौरान एक और तस्वीर आई और ये तस्वीर थी बंगबंधु की प्रतिमा तोड़ने की। उनकी प्रतिमा को बुलडोजर से तोड़ दिया गया था। ये तस्वीर बेहद चिंताजनक थी। इस तस्वीर ने सभी को परेशान कर दिया था। वहां जो रहने वाले लोग हैं, जो बांग्लादेश के बनने से खुश थे, वो लोग इससे दुखी हुए और दुनिया में एक अलग मैसेज गया। वहीं प्रदर्शनकारी मुजीब की प्रतिमा के ऊपर चढ़ गए थे। वो तस्वीर आप लोगों ने जरूर देखी होगी, वो वीडियो बहुत तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। और बाद में बुलडोजर लाया गया और इस प्रतिमा को तोड़ दिया गया। और जिस समय मुजीब की प्रतिमा को तोड़ा जा रहा था तो कई छात्र रोते हुए भी दिखाई दिए थे। बांग्लादेश में अब 15 अगस्त की छुट्टी को भी रद्द करने की तैयारी की जा रही है, जिसे लेकर भी छात्रों में नाराजगी दिखाई दे रही है। 15 अगस्त 1975 के दिन ही मुजीब की प्रधानमंत्री रहते हुए जान ले ली गई थी, इसलिए वहां पर 15 अगस्त को छुट्टी रहती है और अब उसे खत्म किया जा रहा है। इस तरह की खबरें आ रही हैं। तो साफ तौर पर जो आरक्षण को लेकर छात्रों ने जो प्रदर्शन किया था, उनका साफ मकसद था ये आरक्षण से वो नाराज थे। उनका ये आरोप था कि जो Sheikh Hasina है उनके ही कहने पर ये आरक्षण दोबारा से शुरू किया गया है। उन्हीं के इशारे पर supreme court ने ये फैसला दिया और उसके बाद इस तरह की स्थितियां हुई और छात्र उससे नाराज थे। लेकिन यहाँ दूसरी तस्वीर निकल कर आ रही है। यहाँ स्थिति ये निकल कर आ रही है कि जैसे जिन्होंने बांग्लादेश को बनाया था उन्हें इतिहास से मिटाना है, उनका नामो निशान मिटाना है। ये वो लोग एक्टिव हो गए हैं जो कहीं ना कहीं बांग्लादेश के बनने से नाराज थे या फिर वो बांग्लादेश को जिन्होंने अलग किया, जिन्होंने एक अलग पहचान दी, उनसे नाराज थे। उस तरह की स्थितियां यहाँ बनती हुई दिख रही हैं। और अब इस पर जो लोग कहीं ना कहीं कल तक Sheikh Hasina से नाराज थे, जैसा कि मैंने आपको कहा नाराजगी अभी भी बरकरार है, लेकिन Sheikh Hasina से नाराजगी की आड़ में जो दूसरा काम किया जा रहा है उससे दुखी हैं। तो उसी को लेकर अब जो विश्वविद्यालय है ढाका का, उससे भी उसके प्रोफेसर्स भी इस पर बयान दे रहे हैं, वो भी इस चीज पर उन्होंने भी आपत्ति जताई है। उनका भी कहना है कि ये जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। उन्हें भी चिंता है कि देश अब जो है गलत दिशा में बढ़ गया है। देश में जो आंदोलन शुरू हुआ था, छात्रों का जो आंदोलन था, वो इस चीज को लेकर बिल्कुल नहीं था। मुजीबुर रहमान से उन्हें कोई दिक्कत नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी। इसको लेकर क्या है प्रोफेसर का कहना, पहले हम वो भी जान लेते हैं। प्रोफेसर मिसबाह कमाल कहते हैं कि 2024 में छात्रों का जो प्रदर्शन हुआ, वैसे ही प्रदर्शन उन्नीस सौ उनहत्तर में भी हुआ था। उन्नीस सौ उनहत्तर में छात्रों का प्रदर्शन पाकिस्तान के सैन्य तानाशाह जनरल अयूब खान के खिलाफ था। उस समय बांग्लादेश का जन्म नहीं हुआ था, इसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था और जनरल अयूब ने पूर्वी पाकिस्तान में बहुत सारे विकास कार्य किए थे। इसे यहाँ से लोग स्वीकार भी करते हैं, लेकिन एक गुस्सा था, वो गुस्सा था हमारे बोलने के अधिकार को छीन लिया गया था, मानवाधिकारों की सुरक्षा भी नहीं थी। जब ये गुस्सा बढ़ा तो प्रदर्शन शुरू हो गए। वैसे ही हालात इस बार भी थे। यानी कहा जा सकता है कि नाराजगी जो थी वो जो फ्रीडम ऑफ स्पीच खत्म हो गई थी। उन्होंने आगे लिखा कि Sheikh Hasina ने भी कई विकास कार्य किए, उनके शासनकाल में बांग्लादेश ने सबसे ज्यादा विकास किया, लेकिन वो छात्रों के प्रति काफी कठोर हो गई। साफ तौर पर यहाँ प्रोफेसर ने उन्होंने साफ-साफ कहा है कि नाराजगी Sheikh Hasina से थी। आगे वो लिखते हैं, छात्रों के खिलाफ इस तरह की हिंसा अयूब खान के समय में भी नहीं हुई थी जिस तरह की हिंसा Sheikh Hasina के शासनकाल में हुई। यानी नाराजगी सिर्फ छात्रों की थी, क्योंकि उनको एक वर्ड भी बहुत इन दिनों जो है सुनने में आया, रजाकार, इसको लेकर बहुत ज्यादा नाराजगी थी। और रजाकार का क्या मतलब है उसको हमने अपने एक और वीडियो में भी आपको बताया, आप वो जाकर वीडियो देख सकते हैं क्यों छात्र उस एक वर्ड से बहुत ज्यादा नाराज हो गए और उसका असर ये हुआ कि Sheikh Hasina को रातों रात अपना देश छोड़कर दूसरे देशों में शरण मांगनी पड़ी और अब वो भारत में है। तो इस तरह की स्थिति साफ-साफ पर यहाँ ये कहना है कि Sheikh Hasina के शासनकाल में काम तो हुआ, ऐसा नहीं था कि बांग्लादेश में कोई काम नहीं हुआ या बांग्लादेश में तरक्की नहीं हुई, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज थी वो फ्रीडम ऑफ स्पीच, मतलब बोलने की जो आज़ादी होती है वो ख़त्म हो गई थी। मतलब आप इनके शासनकाल में तानाशाही कहीं ना कहीं देखने को मिल रही थी, जिससे छात्र नाराज थे और वो नाराजगी धीरे-धीरे बढ़ती गई और इतना बड़ा रूप ले लिया। और अब लेकिन जब ये तस्वीरें सामने आई, जब आंदोलन के बीच में एक और तत्व एक्टिव हो गया और उस आंदोलन की आड़ में उन्होंने उस जनक को, बांग्लादेश के जो जनक कहे जाते हैं, उन्हें नुकसान पहुंचाया, उनकी प्रतिमा को तोड़ा, उनके नाम को मिटाने की कोशिश की, इतिहास के पन्नों से उन्हें हटाने की कोशिश की, तो इस पर वही छात्र कहीं ना कहीं अब दुखी भी हैं। छात्रों का भी कहना है, वो छात्रों का भी हम आपको बताते हैं कि क्या कहना है अब छात्रों का। तो छात्र कहते हैं, तो एक प्रदर्शनकारी छात्र अरसुदा जिनका नाम है, वो कहते हैं, Sheikh Hasina के पिता शेख मुजीब ने बांग्लादेश की आज़ादी के लिए लंबी लड़ाई लड़ी थी। बांग्लादेश बनने के बाद देश के पहले राष्ट्रपति बने थे। वो 1971 से लेकर अगस्त 1975 तक देश के प्रधानमंत्री भी रहे। प्रधानमंत्री रहते हुए ही उनकी जान ले ली गई थी। बांग्लादेश में सैन्य शासन हो या फिर बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी, किसी ने भी मुजीब की मूर्तियों को तोड़ने की हिम्मत नहीं की थी।
लेकिन इस बार Sheikh Hasina का गुस्सा बंगबंधु की मूर्तियों पर निकला, क्योंकि Sheikh Hasina अपने हर काम या फैसले को बंगबंधु से जोड़ने की कोशिश करती थी। हम बंगबंधु का भी सम्मान करते हैं, लेकिन Sheikh Hasina की हरकतों से लोग नाराज हो गए और ये उस गुस्से का ही रिएक्शन था। तो कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है, अब एक तरफ जो है कुछ छात्रों का ये कहना है कि उनकी नाराजगी बंगबंधु से नहीं थी, इसलिए वो सिर्फ Sheikh Hasina के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन इसकी आड़ में वो लोग एक्टिव हो गए जो जो है मुजीबुर रहमान का नाम मिटाना चाहते थे। वहीं जो छात्राओं का कहना है या छात्रों का कहना है जिन्होंने प्रदर्शन किया, उनका कहना यह है कि नाराजगी Sheikh Hasina से ही थी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं छात्रों के खिलाफ फैसले ले रही थी, वो बहुत कठोर हो गई थी, वो बोलने की आज़ादी नहीं दे रही थी और जो भी फैसला लेती थी लेती वो थी और उसमें आगे नाम मुजीबुर रहमान का कर देती थी। इसलिए एक वर्ग इकट्ठा हो गया जो धीरे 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 मुजीबुर रहमान से ही नाराज हो गया और जब ये आंदोलन हुआ तो वो नाराजगी साफ तौर पर निकल कर आई और नतीजा वो हुआ जो तस्वीरें, जो वीडियो सामने निकल कर आए और जिन तस्वीरों ने पूरे दुनिया में तहलका मचा दिया। तो इस रिपोर्ट में इतना ही और ऐसी ही तमाम रिपोर्ट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए db live. नमस्कार।